चंद्रपुर जिले के गढ़चांदूर शहर के मध्यवर्ती भीड़भाड़ वाले क्षेत्र में राजुरा गोविंदपुर राज्य महामार्ग स्थित भगवती कलेक्शन रेडीमेड कपड़े की दुकान के ठीक सामने दोपहर एक बम जैसी वस्तु मिलने से पूरे क्षेत्र में सनसनी फैल गई। इस घटना को लेकर देर शाम तक स्पष्ट नहीं हो पाया था कि मिली वस्तु बम या और कुछ और है। हालांकि पुलिस ने यह माना कि कुछ तो गड़बड़ है और सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार पुलिस ने इस घटना को लेकर चिमूर के एक युवक को हिरासत में लिया। बताया जाता है कि मंगलवार 30 जुलाई की दोपहर डेढ़ बजे के समय भगवती कलेक्शन वस्त्र भंडार के संचालक शिरीष बोगावार की पत्नी अंजलि को दुकान में फोन कॉल आया, जिसमें कहा गया कि दुकान में बैग रखा गया है जिसे छूने से बड़ा नुकसान हो सकता है। इस बेनामी फोन कॉल को उन्होंने गंभीरता से लिया और पुलिस को तुरंत सूचना दी। इस बीच बम की अफवाह से पूरे क्षेत्र के साथ साथ शहर में हड़कंप मच गया और दुकान के आसपास लोगों की भीड़ एकत्रित हो गई। सूचना मिलने के बाद पुलिस ने भी मामले को गंभीरता से लिया और गढ़चांदुर पुलिस थानेदार शिवाजी कदम के नेतृत्व में पुलिस बल मौके पर पहुंच गया और उपविभागीय पुलिस अधिकारी जाधव को भी सूचना दी गई, जिसके बाद पूरे क्षेत्र में प्रवेश प्रतिबंधित कर दिया गया। इसके बाद कुछ दूरी बनाकर लोगों का हुजूम दुकान के सामने से निहार रहा था, जिसमें बम सदृश वस्तु होने का संदेह था। इसी बीच चंद्रपुर से बम निरोधक दल को बुलाया गया, जिन्होंने डिटेक्टर से बॉक्स को चेक करने के बाद कुछ तो गड़बड़ होने की बात कही, जिसमें मामला गंभीर नजर आते ही बम निरोधक दल गढ़चिरौली को उसकी सूचना दी गई। इस दौरान जिला पुलिस अधीक्षक मुम्मका सुदर्शन, अपर पुलिस अधीक्षक रीना जनबंधु समेत अन्य वरिष्ठ पुलिस अधिकारी मौके पर पहुंच चुके थे। दोपहर डेढ़ बजे से लेकर देर शाम तक परिसर में बम सदृश को लेकर सनसनी बनी हुई थी। सभी गढ़चिरौली से आ रहे बम निरोधक दस्ते की प्रतीक्षा में थे। एक बैग नुमा वस्तु के भीतर वस्तु में दो वायर जुड़े हुए नजर आ रहे हैं। इस संदर्भ में जिला पुलिस अधीक्षक मुम्मका सुदर्शन ने बताया कि दुकान में दो लावारिस बैग मिली थी, जिनमें से एक बैग में ऐसी बम सदृश वस्तु नजर आ रही है। दुकानदार को किसी का फोन भी आया था। गढ़चिरौली का बम निरोधक दस्ता ही इसकी पूरी जांच कर सच्चाई बता सकता है। जिला पुलिस अधीक्षक ने लोगों से ज्यादा पैनिक न होकर शांत रहने की सलाह दी है। इस सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार मामले में पुलिस ने दुकान और आसपास के सीसीटीवी कैमरे को चेक किया और उसमें एक युवक संदिग्ध नजर आने पर उसकी खोजबीन कर उसे ढूंढ निकाला गया। यह युवक चिमूर का निवासी है, जिससे इस बैग के संदर्भ में गहन पूछताछ की जा रही है। देर रात बम विरोधी दस्ते ने बम को ब्लास्ट कर लोगों को राहत पहुंचाई। पुलिस महकमे और पूरे शहर में बम की चर्चा को लेकर शोरगुल था। BCN News के लिए चंद्रपुर से सुनील तायड़े की एक्सक्लूसिव रिपोर्ट।